वो कई बार UPSC के एक्जाम में फेल हुआ था लेकिन उसने फिर भी कभी हिम्मत नहीं आ रही थी वो सुरुआत से पढ़ाई में अच्छा नहीं था और नहीं उसे खास दिल्चस्पी थी पढ़ाई में जब उसने graduation में BTEC किया था तो उसके मात्र 56% अंक आय थे BTEC करने के बाद उन्होंने 2 साल तक coaching institute में भी पढ़ाया था उसे लगा वो इससे अच्छा कर सकता है इससे बहतर कर सकता है उसने BSNL में जौब की लेकिन कुछ समय बाद वो जौब भी छोड़ दी और UPSC की तयारी में जुट गया और 12-12 गंटे तक उसने पढ़ाई की उसी दोरान पीठ में चोट लगने के कारण से उससे 7-8 महिने बैड पर ही पढ़ाई पूरी करनी पड़ी इरादा उसने पक्का किया हुआ था और UPSC एक्जाम 2018 उसने क्रेक किया और उसे सफलता मिल गई और रैंक एर 32 हासिल की जी हाँ दोस्तो मैं बात कर रहा हूँ IS ओफिसर वैवाउ छाब रहा की उन्होंने बताया था कि इरादा अगर सच्चा हूँ तो कुछ भी नामकिन नहीं है दोस्तो मॉटिवेशन वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेट सेक्षन में मुझे जरूर बताइए और चैनल को सब्सक्राइब करना नाम है